हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD job में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं परमानेंट सरकारी नौकरी की, सरकारी आवासीय विद्यालय से शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन जारी किया गया है, जहां 25 से लेकर 40 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। वेतनमान जो है दो पोस्ट हैं, माध्यमिक शिक्षक की और दूसरा है उच्च माध्यमिक शिक्षक की। तो जिसमें माध्यमिक शिक्षक को लेवल नाइन के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी और लेवल इलेवन के अकॉर्डिंग उच्च माध्यमिक शिक्षक की सैलरी रहने वाली है। माध्यमिक शिक्षक के कुल 41 पदों पर vacancy का एडवर्टीजमेंट है, जिसमें जनरल की 11 सीटें हैं, चार सीटें आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की, अनुसूचित जाति की आठ सीटें हैं, अनुसूचित जनजाति की एक है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की 10 है और पिछड़ा वर्ग की सात है। 35 परसेंट जो है महिलाओं के लिए पद आरक्षित हैं, ठीक है। तो इन 41 में से 14 जो vacancy हैं वो महिलाओं के लिए आरक्षित हैं माध्यमिक शिक्षक में। वेतनमान लेवल नाइन के अकॉर्डिंग रहेगा और रिक्तियों की संख्या जो है वो घट सकती है, बढ़ सकती है। उच्च माध्यमिक शिक्षक के 21 पदों पर vacancy है, जिसमें जनरल की छह vacancy है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की दो है, एससी की चार है, एसटी की एक है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की पांच है और पिछड़ा वर्ग की तीन है, जिसमें छह vacancy जो है आ, महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगी। इसमें जो है उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए वेतनमान लेवल 11 के अकॉर्डिंग रहने वाला है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। vacancy जो है जारी की गई है बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा। सिमुलतला आवासीय विद्यालय, ये सरकारी स्कूल है, जमुई में माध्यमिक शिक्षक के 41 और उच्च माध्यमिक शिक्षक के कुल 21 पदों पर ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जा रहे हैं। वेबसाइट का लिंक ये है और 25 अप्रैल से आवेदन स्टार्ट होंगे। फिलहाल जो है स्टार्ट अभी नहीं हुए हैं। जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक हैं, योग्यता यहाँ पर माध्यमिक शिक्षक के लिए क्या कही गई है, तो सेंट्रल या फिर बिहार गवर्नमेंट के द्वारा, केंद्र अथवा बिहार सरकार के द्वारा जो टेट का आयोजन करवाया जाता है शिक्षक पात्रता परीक्षा, या तो सी टेट आपके पास हो या फिर बिहार टेट आपने उत्तीर्ण किया हो। स्नातक की डिग्री में 55% मार्क्स आपके होने चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। एस सी एस टी, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग के लिए 5% की छूट दी जाती है। बीएड आपके पास होना चाहिए। और साथ में जो है यहाँ पर लिखा है कि मान्यता प्राप्त ट्वेल्थ विद्यालय में तीन वर्षों का स्नातक शिक्षक के रूप में शैक्षणिक अनुभव भी जो है यहाँ पर मांगा गया है, ठीक है। तो क्या क्या मांगा गया है दोबारा से बता देते हैं। एक तो आपके पास सी टेट या फिर बिहार टेट होना चाहिए, स्नातक में 55% मार्क्स जनरल कैटेगरी के होने चाहिए, बीएड मांगा गया है और तीन सालों का अनुभव आपका जो है होना चाहिए स्नातक शिक्षक के रूप में।
यानी आपने इंटरमीडिएट स्कूल में पढ़ाया हो। उच्च माध्यमिक शिक्षक के जो 21 पद हैं, इसके लिए क्वालिफिकेशन कही गई है। इसके लिए भी जो है टेट आपके पास होना चाहिए, सी टेट या बिहार टेट, और स्नात स्नातकोत्तर मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए आपके सब्जेक्ट में 55 प्रतिशत मार्क्स के साथ में, बीएड भी होना चाहिए और तीन वर्षों का स्नातकोत्तर शिक्षक के रूप में शैक्षणिक अनुभव, यानी ट्वेल्थ तक जो स्कूल है उसमें इलेवन ट्वेल्थ को आपने पढ़ाया हो तीन सालों तक। उम्र सीमा यहाँ पर जनरल कैटेगरी के लिए 25 से लेकर 40 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा वर्ग 43, एस सी एस टी 45 और अनारक्षित महिला जो है जनरल कैटेगरी की 43 वर्ष यहाँ पर आयु सीमा रखी गई है। चयन प्रक्रिया क्या रहेगी? प्रारंभिक परीक्षा रहेगी, इसमें जो उत्तीर्ण हो जाएँगे उनके लिए जो है लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, उसके बाद जो है इंटरव्यू रहेगा। प्रारंभिक परीक्षा 120 मार्क्स की होगी, दो घंटे की। उसके बाद मुख्य परीक्षा होगी जो कि दो पालियों में होगी और सब्जेक्ट भी आपको देखना होगा कि इसमें आपका सब्जेक्ट है या नहीं। उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए किन विषयों में vacancy है? भौतिकी, रसायन, गणित, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, दर्शन शास्त्र, गृह विज्ञान और कंप्यूटर विज्ञान। ठीक है, इसके अलावा जो है कॉमर्स के कैंडिडेट के लिए भी है अकाउंट्स, बिजनेस स्टडी। माध्यमिक शिक्षक के जो सब्जेक्ट हैं अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, भौतिकी, गणित, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, आर्ट, क्राफ्ट क्राफ्ट, कंप्यूटर, संगीत, नृत्य और शारीरिक शिक्षक। तो ये सब्जेक्ट रहेंगे। एक पाली के अंतर्गत आयोजित परीक्षा में 30 प्रतिशत अंकों के प्रश्न लघु उत्तरीय होंगे और 70 प्रतिशत अंकों के प्रश्न दीर्घ उत्तरीय होंगे। तो जो मुख्य परीक्षा होगी वो आपकी लिखित होगी। प्रत्येक पाली में कुल 300 अंकों का प्रश्न हो, होगा और एक पाली की समय अवधि कितनी रहेगी? तीन घंटे की। सभी प्रश्न स्नातक प्रतिष्ठा स्तर के होंगे, परंतु कठिनाई स्तर स्नातकोत्तर का होगा। ठीक है, तो ये ध्यान में रखें। साक्षात्कार 100 मार्क्स का होगा। आरक्षण का लाभ जो है बता दिया है, केवल स्थायी निवास बिहार के ही कैंडिडेट के लिए रहेगा। आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाओं का जाति, स्थायी निवास, क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम एवं पता से होना चाहिए। ठीक है, उनके पति के नाम से नहीं। अंतिम date जो है, शुल्क आप देखें सामान्य अभ्यर्थी के लिए छह सौ रुपए है, एस सी एस टी केवल बिहार के लिए डेढ़ सौ रुपए है और बिहार राज्य की स्थायी निवासी सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग महिला उम्मीदवार के लिए भी डेढ़ सौ रुपए है। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए डेढ़ सौ रुपए है।
ऑनलाइन आवेदन होंगे 25 अप्रैल से स्टार्ट और last date 16 मई रहेगी। जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक हैं, लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उपयुक्त विज्ञापन से संबंधित ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए विस्तृत निर्देश आपको पढ़ने होंगे, जो कि 25 अप्रैल से आवेदन स्टार्ट होंगे, तब आप देखें। वेबसाइट है bpsc.bih.nic.in, ठीक है, इसी पर जो आप लोगों को बाकी जानकारी मिलेगी। syllabus भी जो है आपको इसी पर मिलेगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.